दोस्तों, भारत की फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा आज China की एक और बहुत बड़ी इंडस्ट्री के ऊपर anti-dumping duty impose कर दी गई है, जिसके बाद China भारत से इस पूरे मार्केट को लूज करने वाला है। और लगाई गई इस anti-dumping duty के बाद भारत के अंदर काम कर रही जो भी डोमेस्टिक कंपनीज हैं, इसके अलावा जो इंटरनेशनल कंपनीज हैं, उनको बड़े बेनिफिट्स होंगे। और हम करीब करीब जो भी 100 देशों को अपने इक्विपमेंट्स एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वो एक्सपोर्ट्स अब करीब 150 देशों के अंदर बढ़ने वाले हैं। पूरी डेवलपमेंट क्या है आज के इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रिसेंटली आई द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इंपोज की है anti-dumping duty on the wheel loaders. Wheel loaders की बात की जाए तो आपने बड़े-बड़े ट्रक्स देखे होंगे जिनको खासकर माइनिंग सेक्टर में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा crushers, concrete mixer, general engineering, industrial applications और बहुत सारे बड़े एप्लीकेशंस में जहां पर खासकर हैवी लोड का काम किया जाता है। लेकिन भारत के इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में anti-dumping duty न लगे होने की वजह से China अपना घटिया माल भारत के अंदर डंप करता रहा था। और लगातार जेसीबी जैसे बड़े प्लेयर्स ने भारत सरकार से डिमांड की है कि China के ऊपर इस तरीके के प्रतिबंध लगाया जाए, अदरवाइज ये डोमेस्टिक मार्केट के साथ साथ इंटरनेशनल मार्केट को भी पूरी तरीके से खराब कर रहा है। और रिसेंट हुई बड़ी डेवलपमेंट ये है कि जो पहले anti-dumping duty 18.84% की थी, उसे बढ़ा करके 82.71% कर दी गई है। अगर हम ब्रीफली बात करें anti-dumping duty क्या है, तो अगर कोई भी देश अपना घटिया या फिर बहुत बल्क में बनाया हुआ प्रोडक्ट किसी देश के अंदर डंप कर रहा है तो वह देश उसके ऊपर एक तरीके का टैक्स अप्लाई कर देता है और इसका सपोर्ट डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन भी करता है। और अगर डब्ल्यूटीओ में इससे रिलेटेड भारत से सवाल पूछे जाएंगे तो भारत यही रीजन देगा कि हमारी डोमेस्टिक कंपनीज लगातार इसके ऊपर सवाल उठा रही थी, क्योंकि बड़े-बड़े Wheel Loaders में इस्तेमाल होने वाले कॉम्पोनेंट से लेकर के बड़ी सप्लाई चेन China भारत के अंदर बना चुका था। और अगर आप पास्ट सिर्फ एक से डेढ़ साल का डेटा निकाल करके देखेंगे तो पाएंगे कि भारत के अंदर mining, coal mining, oil drilling जैसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बहुत तेजी से स्टार्ट किए जा रहे हैं। अब रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर में मिला लिथियम भी इसी कैटेगरी में शामिल किया जाएगा और बड़े स्केल पर Wheel Loaders का इस्तेमाल यहाँ पर भी होगा। तो China को एक अच्छा मौका मिल रहा था यहाँ पर अपने घटिया प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करने का, लेकिन भारत ने सही समय पर anti-dumping duty लगाते हुए China के ऊपर एक और प्रतिबंध ठोक दिया है। अगर हम भारत के इंपोर्ट्स की बात करें तो भारत करीब 140 कंट्रीज से अलग-अलग कंपोनेंट्स और कंप्लीट Wheel Loaders मिलाकर के करीब 6000 कमोडिटीज़ के साथ में प्रोडक्ट इंपोर्ट कराता रहा है। लेकिन इस मार्केट में भारत एक्सपोर्ट बहुत भारी करता है। भारत 100 से भी ज़्यादा देशों के अंदर Wheel Loaders एक्सपोर्ट करता है। इसमें बड़ा मार्केट मिडिल ईस्ट, अफ्रीका है और उसमें भी बड़ी कंपनी जेसीबी india का नाम गिना जाता है। कुछ हम बड़ी हाईलाइट कंपनीज की बात करें जो भारत के अंदर इनको बनाने का काम करती हैं, उनमें शामिल है Volvo, JCB, Komatsu, Tata Hitachi और लुईगोंग। इन सभी कंपनीज के पास भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं जो बड़ी स्केल पर Wheel Loaders तैयार करती हैं और सिर्फ तैयार ही नहीं करती बल्कि डोमेस्टिक मार्केट के साथ साथ इंटरनेशनली भी एक्सपोर्ट करते हैं। अगर हम ग्लोबल मार्केट साइज की बात करें तो 2022 में ये मार्केट 32.4 बिलियन यूएस डॉलर का था और 2030 तक ये मार्केट करीब 51.53 बिलियन यूएस डॉलर का हो जाएगा। फिलहाल भारत सरकार की तरफ से लिया गया ये फैसला सही है या फिर नहीं, कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।